राधे राधे दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे किन तरीकों से अपना आत्मविश्वास आप बढ़ा सकते हैं।
दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले।
जीवन में सफलता हासिल करने के लिए आत्मविश्वास का होना बहुत ही जरूरी है। कई बार आत्मविश्वास की कमी की वजह से कई चीजें हमसे छूट जाती हैं। व्यक्ति को प्रभावशाली बनाने के लिए आत्मविश्वास से कार्य करना जरूरी होता है। दोस्तों, हर व्यक्ति जीवन में सफल होना चाहता है, लेकिन कई बार आत्मविश्वास की कमी की वजह से कड़ी मेहनत करने के बाद भी असफल हो जाता है। तो आज हम आपको आत्मविश्वास बढ़ाने के कुछ उपाय बताएंगे। पहला उपाय है खुद को पहचानें। व्यक्ति को सबसे पहले खुद को पहचानना चाहिए। खुद को पहचान कर अपनी प्रतिभा को निखारने का काम करें। दोस्तों, हर व्यक्ति में कोई ना कोई प्रतिभा छिपी होती है। ऐसा करने से आपका खुद पर विश्वास बढ़ेगा। दूसरी चीज है अपनी गलतियों से कैसे सीख लें। गलतियां हर किसी से होती हैं। व्यक्ति को अपनी गलतियों से सीख जरूर लेनी चाहिए। गलतियों पर पछताने के बजाय, अपने आप को कमजोर समझने के बजाय उनसे आपको सबक लेना चाहिए। जो व्यक्ति अपनी गलतियों से सीख लेता है उसका आत्मविश्वास किसी भी परिस्थिति में नहीं डगमगाता है। दोस्तों, तीसरी चीज है कमियों को दूर करने का प्रयास करें। कोई भी व्यक्ति परफेक्ट नहीं होता है, हर किसी में कोई ना कोई कमी जरूर होती है। दोस्तों, हमें अपनी कमियों की वजह से खुद को कमजोर नहीं समझना चाहिए, बल्कि अपनी कमियों को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। ऐसा करने से आपका आत्मविश्वास जरूर बढ़ेगा। दोस्तों, चौथी चीज है स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आत्मविश्वास को मजबूत बनाए रखने के लिए स्वास्थ्य का ध्यान रखना भी बहुत ही जरूरी होता है। शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ होने पर भी आत्मविश्वास हमेशा बुलंद रहता है। दोस्तों, पांचवी चीज है दूसरों की मदद करना। आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए दूसरों की मदद करें। जब आप दूसरों की मदद करेंगे तभी आपके भीतर ये विश्वास बढ़ेगा कि आप दूसरों के लिए बहुत ही सक्षम हैं। यह एहसास आपके आत्मविश्वास को और मजबूत बनाने का काम करेगा।
दोस्तों, अब हम आपको एक छोटी सी कहानी बताते हैं। एक लड़का था, वह पिछले कई सालों से अपने शहर में होने वाले रेस में हिस्सा लेता था, लेकिन कभी भी रेस पूरी नहीं कर पाता था। इस बार भी उसके शहर में रेस हुई और उसने अपना नाम दिया और वह काफी उत्साहित था, क्योंकि वह पिछले कई महीनों से रोज इस रेस की तैयारी कर रहा था। उसे अपने आप पर पूरा भरोसा था कि वह इस साल की रेस में जरूर जीतेगा। देखते ही देखते वो दिन आ गया और सभी लोग एक जगह एकत्रित हुए और जैसे ही रेस शुरू हुई, बाकी लड़कों की तरह वह लड़का भी दौड़ना शुरू किया। वह जोश और हिम्मत से भरा हुआ था और अच्छे ढंग से दौड़ रहा था, लेकिन आधी रेस पूरी करने के बाद वह लड़का बिल्कुल थक गया और उसके मन में आया कि बस अब वह यहीं बैठ जाए। वह ऐसा सोच ही रहा था कि तभी उसने खुद से कहा कि तुम रुको नहीं, आगे बढ़ो, तुम और दौड़ो, कम से कम जॉगिंग करते हुए तो तुम आगे बढ़ सकते हो, तो बस तुम आगे बढ़ते रहो। और उस लड़के ने अब पहले की अपेक्षा धीमी गति से आगे बढ़ने लगा। कुछ किलोमीटर इसी तरह दौड़ने के बाद लड़का को लगा कि उसके पैर अब और आगे नहीं बढ़ सकते। वह फिर लड़खड़ाने लगा। लड़के के अंदर विचार आया कि अब बस और नहीं बढ़ सकता, लेकिन इस बार फिर उसने खुद को समझाया, रुको मत, अगर तुम जॉगिंग नहीं कर सकते तो कम से कम चल तो सकते हो, बस चलते रहो। लड़का जॉगिंग करने की बजाय धीरे धीरे लक्ष्य की तरफ बढ़ने लगा। कई सारे लड़के उससे आगे निकल चुके थे। चलते चलते लड़के को फिनिशिंग पॉइंट दिखने लगा, लेकिन तभी वह अचानक से लड़खड़ाकर गिर गया। उसके दाएँ पैर की नसें खिंच गई थी। जमीन पर पड़े पड़े लड़के ने मन में ख्याल आया कि अब मैं आगे नहीं बढ़ सकता, लेकिन अगले पल को वो जोर से चिल्लाया, आज चाहे कुछ भी हो, ये रेस मैं पूरी करके रहूँगा, ये मेरी जिद है। माना मैं चल नहीं सकता, लेकिन लड़खड़ाते ही सही, मेरी रेस को मैं जरूर पूरा करूँगा। उस लड़के ने साहस दिखाया और एक बार फिर दर्द सहते हुए आगे बढ़ने लगा और इस तरीके से वह बढ़ता रहा जब तक उसने फिनिशिंग लाइन पार नहीं कर ली। और फिनिशिंग लाइन पार करते ही वह जमीन पर लेट गया। उसकी आँखों से आँसू निकलने लगे। लड़के ने रेस पूरी कर ली थी। उसके चेहरे पर इतनी खुशी और मन में इतनी संतुष्टि कभी नहीं आई थी।
आज वह अपनी जिद के कारण सिर्फ एक रेस पूरी की पूरी जिंदगी की बाकी रेसों के लिए खुद को तैयार कर लिया। तो इस कहानी से दोस्तों हमें यही सीख मिलती है कि चलते रहने की जिद हमें किसी भी मंजिल तक पहुंचा सकती है। मुश्किलों में आने पर हिम्मत मत हारिए। ना चाहते हुए भी कई बार परिस्थितियां ऐसी भी हो जाती हैं कि आप बहुत कुछ नहीं कर सकते, पर ऐसे हालातों को कुछ भी ना करने का बहाने मत बनाइए। दोस्तों, ये आत्मविश्वास से जुड़ी जानकारियाँ थी जो मैंने आपके साथ शेयर करी हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है। मिलते हैं कुछ अगली जानकारियों के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।